Hello students, welcome back to GAJANAND ACADEMY YouTube channel. क्या पढ़ने वाले हैं आज हम पढ़ेंगे एक्सरसाइज 3.2 से पहले जो बेसिक पार्ट है वो। तो हमने इससे पहले लास्ट वीडियो में बेसिक पार्ट 1 पढ़ लिया था, अब हम पढ़ने वाले हैं बेसिक पार्ट 2। इसी तरीके से एक पार्ट 3 भी डिस्कस करेंगे एंड आफ्टर डेट हम एक्सरसाइज पढ़ाएंगे, ठीक है। इससे आपको आपका जो चैप्टर है, जो एक्सरसाइज है, उसका जो बेसिक इंट्रो है, क्या आगे आने वाला है, किससे डील होने वाली है, वो आपको एक बार अच्छे से क्लियर हो जाएगा। फिर आपको एक्सरसाइज और क्वेश्चन समझना बहुत ईजी रहेगा, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। क्या कह रहा है आपको इस एक्सरसाइज के बेसिक पार्ट में हम पढ़ेंगे आज साइन ऑफ ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन। देखो साइन ऑफ ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन क्या है, जो हमारे पास ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है sine x, cos x, tan x, cosec, sec और कॉट, इनके हम साइन लगाएंगे कि किस किस क्वाड्रेंट में क्या क्या साइन आते हैं। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, हम जो, अ, यहाँ हमारे पास सर्कल बनाया हमने, वो कैसा सर्कल बनाया हमने, एक यूनिट सर्कल है। मान लीजिए ये क्या है, एक, एक यूनिट सर्कल है। चलिए ठीक है, अगर एक यूनिट सर्कल है हमारे पास, यूनिट सर्कल मतलब रेडियस कितनी होगी यहाँ पे, आर बराबर हो जाएगा आपके पास 1 यूनिट। ये चीज क्लियर है, ठीक है। देखो ये आर बराबर 1 यूनिट है, ये आपके पास ए है, ये आपके पास बी है, ये आपका लेंथ ऑफ आर्क अगर एक्स है तो इसका थीटा जो होता है इस आर्क से बनने वाला सेंटर के साथ जो एंगल है वो भी कितना होगा, एक्स होगा। ये हम पहले लास्ट क्लास में पढ़ चुके हैं, ठीक है। देखो इधर ये एक्स एक्सिस है, यहाँ पे 1 और 0 होगा, ये वाई एक्सिस है या माइनस वन और 0 होगा। ये वाला पॉइंट आपके पास एक्स एक्सिस है, ये 0 1 होगा, ये वाई एक्सिस है 0 माइनस 1 होगा। यहाँ से लेके यहाँ तक ये दूरी कवर करेगा, तो पी वाला पॉइंट क्या होगा, ए और बी। ए क्या है आपका, ए है आपका कॉस एक्स और ये है आपके पास साइन एक्स। ये चीज क्लियर है आपको, ठीक है, समझ में आ गया सबको। आगे देखो, यहाँ से ये पॉजिटिव डायरेक्शन में जा रहा है तो ये पॉजिटिव डायरेक्शन के लिए ए भी होंगे, ये नेगेटिव डायरेक्शन में, अ, डिनोट कर रहा है तो ये एक्स तो पॉजिटिव रहेगा और ये वाला बी वाला जो केस है वो माइनस बी क्या हो जाएगा आपके पास, नेगेटिव हो जाएगा। क्यों हो जाएगा, मैंने आपको बताया था जो कॉस एक्स एक्स है, अ, सॉरी कॉस एक्स है वो प्रोजेक्ट, अ, सॉरी प्रोजेक्शन है एक्स एक्सिस पे, और ये साइन एक्स है जो है ये वाई एक्सिस पे प्रोजेक्शन है, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो रहा है, ठीक है। ये प्रोजेक्शन एक्स एक्सिस पे है, ये प्रोजेक्शन वाई एक्सिस पे है, इन दोनों का मिला हुआ रूप आपके पास ए और बी, ये आपके पास एक तरीके से कोऑर्डिनेट होगा। यहाँ तक समझ में आ गया, ठीक है। ये एक सर्कल की बात होगी मतलब जनरली। अब हम क्या निकालने वाले हैं, हम निकालने वाले हैं आपके पास साइन। साइन से पहले देखो इसकी लिमिट समझ लो। हमारे पास देखो यहाँ जो लिमिट निकल कर आ रही है वो क्या निकल कर आ रही है आपके पास, एक यूनिट सर्कल में लिमिट हो जाएगी माइनस वन से लेके वन तक, ऐसे तो हो रहा है, माइनस वन से देखो वन के बीच में लिमिट है ना एक्स की। तो मुझे बताओ आप ए की लिमिट क्या रहेगी, ए की लिमिट भी यही रहेगी, ए की लिमिट भी माइनस वन से वन रहेगी। अब मुझे बताओ बी की लिमिट क्या रहेगी, सर बी की लिमिट भी सेम ही रहेगी। ये समझ में आ गया, ठीक है। अब मुझे बताओ अगर ये ए और बी की यह लिमिट है तो कॉस एक्स की लिमिट क्या रहेगी, सेम ही तो रहेगी कॉस एक्स की लिमिट, और साइन एक्स की क्या रहेगी, साइन एक्स की भी सेम ही रहेगी लिमिट। यहाँ तक समझ में आ गया सबको, आ गया, क्लियर है। चलिए अब हम साइन बनाते हैं। देखो कितना ईजी है साइन।
अब देखना आप, ये आपका कौन सा क्वाड्रेंट है, फर्स्ट क्वाड्रेंट है, ठीक है। ये आपके पास कौन सा है, सेकंड है। ये आपका कौन सा है, थर्ड है। ये आपके कौन सा है, फोर्थ है। ये चीज क्लियर है, क्लियर है भाई, क्लियर है। एक मिनट, इसको डब्बे में पैक कर देते हैं, ठीक है। अब मेरी बात सुनो, हम्म, अब देखो इधर, ये जो फर्स्ट क्वाड्रेंट है, सेकंड क्वाड्रेंट, थर्ड क्वाड्रेंट है, फोर्थ क्वाड्रेंट है, यहाँ फर्स्ट क्वाड्रेंट के अंदर जो एक्स है वो किसके बीच में लाई करेगा, यहाँ लाई करेगा आपके पास, ये जीरो होता है आपके पास, पता है ना आपको, इसको मैं टू पाई भी बोल रहा हूँ, जीरो डिग्री है आपके पास। ये ये कौन सा है आपके पास, ये आपके पास पाई बाय टू है, ये क्या है आपके पास पाई है, ये क्या है आपके पास थ्री पाई बाय। अब मेरी बात सुनना, यहाँ एक्स लाई करेगा जीरो से पाई बाय टू के बीच में, देखो जीरो से यूं करके जा रहा है ना, जीरो से पाई बाय टू के, यहाँ कहाँ से लाई करेगा, यहाँ करेगा आपके पास पाई बाय टू से पाई के बीच में लाई करेगा। यहाँ कैसे लाई करेगा आपके पास एक्स, यहाँ लाई करेगा पाई से थ्री पाई बाय टू के बीच में, और यहाँ कहाँ से लाई करेगा, ये कर जाएगा आपके पास थ्री पाई बाय टू से टू पाई के बीच में। यहाँ तक बताओ कोई दिक्कत है? बिल्कुल इजी चीज समझा रहा हूँ मैं आपको, क्लियर है? आगे बढ़े, ठीक है। अब देखो ये हमारा जो इंटरवल है एक्स का, ये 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 एकदम ध्यान से समझना आप ना। अब ये फर्स्ट क्वाड्रेंट जो है इसमें आप मुझे बताओ, इधर देखो इस वाले डायग्राम देखो, ये क्या है, पॉजिटिव है कि नहीं है? पॉजिटिव है एक्स एक्सिस के लिए। वन कितना है आपका, वन क्या है आपका, ये कॉस एक्स है ना, कॉस एक्स क्या है, ये वन ही तो है कॉस एक्स। ये क्या है, साइन एक्स के लिए। ये जीरो क्या है, ये जीरो आपके कॉस एक्स के लिए, इस वाले पॉइंट पे बता रहा हूँ, इस वाले पॉइंट पे, इस वाले पॉइंट पे। और ये वन क्या है, साइन एक्स के लिए। तो मुझे बताओ यहाँ कॉस एक्स पॉजिटिव है क्या? हाँ है ना सर, यहाँ कॉस एक्स जो है वो क्या है, पॉजिटिव। और मुझे बताओ साइन एक्स क्या है, साइन एक्स भी पॉजिटिव है क्या? हाँ है। कॉस और साइन निकल के आ गया तो आपको पता है टेन क्या होता है, साइन अपॉन कॉस होता है, तो ये भी क्या निकलेगा, पॉजिटिव। बताओ क्लियर होगी कि बात? हाँ बिल्कुल क्लियर। अब देखो इनके रेसिप्रोकल हमें पता है, कॉस एक्स का रेसिप्रोकल कितना होता है आपके पास, कॉस एक्स का, एक मिनट यार, कॉस एक्स का हो जाएगा आपके पास सेक एक्स, ये भी पॉजिटिव होगा, ध्यान रखना रेसिप्रोकल में साइन नहीं बदलते ना, साइन वही रहेंगे। साइन एक्स का क्या होता है आपके पास, कॉसेक एक्स, ये भी क्या होगा पॉजिटिव। और टेन का क्या होता है, कॉट एक्स, ये भी क्या हो जाएगा पॉजिटिव। ये आपने फर्स्ट क्वाड्रेंट के अंदर जीरो से पाई बाय टू के बीच में एक्स के लिए, यानी कि आपके ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस जो हैं वो सारे के सारे साइन निकाल दिए। आप सेकंड क्वाड्रेंट पे आ जाओ फटाफट से। सेकंड में देखो, हम्म, ये कॉस एक्स है, तो मुझे बताओ इस क्वाड्रेंट में कॉस एक्स क्या होगा भैया, नेगेटिव होगा, होगा नहीं होगा ये मुझे बताओ, होगा बिल्कुल अच्छे से होगा। देखो इधर ये माइनस वन है, ये जीरो है, ये कॉस एक्स यहाँ पे नेगेटिव आ रहा है नहीं आ रहा, कॉस एक्स नेगेटिव आ रहा है नहीं आ रहा, देखो आप, आपको वैसे ही पता है कॉस, यहाँ देखो कॉस जीरो कितना होता है, प्लस वन होता है, और कॉस वन एटी कितना होता है, माइनस वन होता है। सही आ रहा है ना यार अपन, एकदम सही है। एक्स का मतलब फंक्शन ही तो है, जो बीच में हम फंक्शन पुट करते हैं वही तो है। कॉस एक्स कितना हो गया, इस जगह पे नेगेटिव हो गया। इधर देखो वन क्या होता है, कॉस नाइन्टी कितना होता है, वन होता है नहीं होता, तो इस वाले केस में यहाँ जो है साइन क्या होगा, साइन एक्स क्या हो जाएगा, साइन एक्स पॉजिटिव होगा नहीं होगा, ये लो साइन एक्स कितना हो गया पॉजिटिव। अब टेन निकाल लेते हैं, बिल्कुल आसान है। टेन क्या होता है, sine x upon cot x, sorry sine x upon cos x, तो प्लस अपॉन प्लस की वैल्यू अपॉन माइनस की वैल्यू कटेगी तो क्या आएगा, माइनस तो आएगा। अब इनके रेसिप्रोकल निकालो, कॉस एक्स का क्या होता है, सेक एक्स, रेसिप्रोकल करने में साइन तो बदलेगा नहीं, साइन तो सेम ही रहेगा, ये पॉजिटिव, और टेन के लिए मैं लिख लेता हूँ कॉट एक्स, ये भी रहेगा नेगेटिव। तो समझ में आ गया क्या, हाँ सर आ गया, अच्छे से आ गया। थर्ड क्वाड्रेंट पे आ जाओ फटाफट से। थर्ड क्वाड्रेंट पे देखो माइनस वन जीरो और जीरो माइनस वन। अब देखो ये आगे वाली वाली को देखो यहाँ पे, इधर पीछे वाली वाली को देखो, जीरो का तो खैर कोई मतलब नहीं, हटाओ जीरो को, इसको देखो यहाँ कॉस एक्स क्या है, नेगेटिव है, है। यहाँ साइन एक्स क्या है, ये भी नेगेटिव है आपके पास, तो यहाँ पे कॉस एक्स की भी नेगेटिव, साइन एक्स भी नेगेटिव, लेकिन टेन एक्स पॉजिटिव। क्यों, साइन अपॉन कॉस करेंगे तो माइनस से माइनस कट जाएगा, तो टेन एक्स पॉजिटिव आ जाएगा, ठीक है। कॉस एक्स हो गया, आ जाओ सेक एक्स पे। सेक एक्स क्या रहेगा, माइनस वन का reciprocal minus one, cos x x भी माइनस वन, कॉट एक्स भी प्लस, सेम रहेंगे साइन। आ जाओ फोर्थ क्वाड्रेंट पे आ जाओ, समझ में तो आ रहा होगा सबको। अब फोर्थ क्वाड्रेंट पे देखते हैं भाई, देखेंगे जीरो माइनस वन, यहाँ पे वन और जीरो के पीछे वाले वाले को देखो बराबर से, यहाँ वन और जीरो है, यानी कि कॉस एक्स यहाँ पॉजिटिव रहेगा, देखो इधर देखो इधर देखो इधर, और साइन एक्स क्या रहेगा, नेगेटिव रहेगा, पीछे वाली वैल्यू साइन एक्स के लिए ना। आ जाओ, कॉस एक्स क्या बताया अभी मैंने आपको, यहाँ पे पॉजिटिव बताया सर, कितना है ये, पॉजिटिव है, और साइन एक्स क्या है, ये पीछे वाला, ये क्या है आपके पास, नेगेटिव रहेगा। आ जाओ टेन एक्स पे, टेन एक्स क्या होता है आपके पास, sine x upon cot x cos x, तो माइनस अपॉन प्लस या plus minus plus upon minus कुछ भी करो माइनस ही आना आपके पास। कॉस एक्स है, रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा इसका, सेक एक्स पॉजिटिव रहना है, साइन के लिए कॉसेक एक्स ये नेगेटिव रहना है, सेम साइन है, और ये कॉट एक्स, देखो प्लस का प्लस रहा, माइनस का माइनस रहा, और माइनस का ये क्या हो गया, प्लस हो गया, सॉरी सॉरी सेम साइन है ना, प्लस का प्लस माइनस का माइनस और माइनस का माइनस। बताओ समझ में आ गया क्या, क्लियर है क्या? I think accurate समझ में आ गया होगा आपको किस तरीके से हमने साइन जो है इनमें लिया। आप चाहो तो उसको याद भी कर सकते हो, वैसे याद करने की जरूरत नहीं है, आप ऐसे भी मतलब दिमाग लगा कर ही लोगे, है ना। बस आपको यहाँ पे वैल्यू ध्यान रखनी है कि आगे वाला ए और बी का जो कोऑर्डिनेट बन रहा है ना यहाँ पे, ये कॉस एक्स का होता है और ये साइन एक्स का होता है, बस सिंपली। देखो ये आपकी बुक के अंदर आपको इस तरीके से टेबल दे रही है, मैं बताता हूँ आपको ये टेबल इस तरीके से बनाना आ गया ना। अब देखो पीछे देखो इस टेबल को, देखो साइन एक्स पॉजिटिव है, कॉस एक्स पॉजिटिव, देखो फर्स्ट क्वाड्रेंट में सारे पॉजिटिव है। सेकंड क्वाड्रेंट में देखो, सेकंड क्वाड्रेंट में sine x cos x plus और माइनस है, है कि नहीं? देखो पीछे चेक करो, सेकंड क्वाड्रेंट में प्लस माइनस और टेन एक्स भी क्या है, माइनस है, देखो टेन एक्स माइनस है कि नहीं, ये रहा। अब देखो सेम साइन है, plus minus minus plus minus minus, वो ये क्या इसने साइन और कॉस करके लिखा है और मैंने कॉस और साइन करके लिखा है, बस ये फर्क है और कोई फर्क नहीं है, ठीक है। देखो थर्ड क्वाड्रेंट में देखो साइन कॉस टेन को देखो, साइन और कॉस दोनों माइनस है और टेन पॉजिटिव है, देखो साइन और कॉस दोनों माइनस है और टेन पॉजिटिव है, और यहाँ ये सेम ही साइन रहेंगे आपके पास, देख लो आप यहाँ पे इस तरीके से, जैसे ये तीन है और यहाँ पे ये सेम साइन हो गया। फोर्थ क्वाड्रेंट पे देखो, फोर्थ क्वाड्रेंट में देखो साइन जो है वो नेगेटिव है, कॉस पॉजिटिव है, फिर टेन नेगेटिव है। देखो पीछे वाली स्लाइड में बताता हूँ मैं आपको, कॉस पॉजिटिव था ना फोर्थ में, देखो इधर कॉस पॉजिटिव है फोर्थ वाले केस में, फिर साइन नेगेटिव है, टेन नेगेटिव है, और ये फिर पीछे वाले के अंदर ये तीनों एज it is. Clear है? ये आपके हो गए साइन, ठीक है। आप इस तरीके से बना सकते हो इन साइन को, और आप बुक के अंदर आपको इस तरीके से चार्ट दे रखा है, लेकिन मैंने आपको एक्यूरेट समझा दिया कि किस तरीके से साइन डिनोट हो रहे हैं, किस किस इंटरवल के अंदर कौन कौन से जो है चार्ट बन रहे हैं, ठीक है। तो ये इंटरवल है, ये ध्यान रखना आप, ठीक है। ये आपके क्या है इंटरवल है कि इस इंटरवल के लिए फाइंड कर रहे हैं। ओके, तो ये आपका कंप्लीट हो गया है। ये जो साइन ऑफ ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन वो पढ़ लिए। अब हम नेक्स्ट वाली वीडियो में मिलेंगे जहां पे हम डोमेन और रेंज देखेंगे, इनमें क्या डोमेन हो सकती है। डोमेन रेंज हमने पढ़ रखा है ना पहले फर्स्ट सेकंड चैप्टर में देखा होगा आपने, डोमेन रेंज क्या होता है, जो इनपुट क्या देंगे तो आउटपुट क्या निकल के आएगा, तो उसकी एक लिमिट बना देंगे हम, ठीक है। तो वो पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।